Bangladesh के अंदर india out campaign स्टार्ट होने से India पैनिक में है, क्योंकि india out campaign का तजुर्बा India के लिए कुछ ज़्यादा अच्छा रहा नहीं है। मालदीव्स के अंदर इस campaign ने आ, कुछ अरसा लिया, कुछ टाइम लिया, मतलब दो तीन साल लगे इसको, लेकिन इवेंचुअली इस campaign की वजह से इंडियन इन्फ्लुएंस वहाँ पर ज़बरदस्त हुआ है टोटली। तो इस तरह की जो कैंपेन्स होती हैं उसमें पोटेंशियल है India का रीजनल इन्फ्लुएंस डाउन करने के हवाले से। तो जहाँ जहाँ ये campaign स्टार्ट होती है India मोहतात हो जाता है, मतलब वो थोड़ा सा कहते हैं ना कॉशियस हो जाता है, फूंक फूंक के कदम रख रहा होता है कि इस तरह की कैंपेन्स को सक्सेस होनी नहीं चाहिए, क्योंकि रीजन में वैसे ही पब्लिक लेवल पर बहुत सारे मुल्कों में एंटी India सेंटीमेंट्स पाए जाते हैं जो कि इस तरह की कैंपेन्स को फ्यूल कर रहे होते हैं। तो bangladesh के अंदर भी जो ये campaign स्टार्ट हुई है इसमें India कॉशियस है, और जो ही india out campaign वहां पर स्टार्ट हुई है तो यहाँ से India ने भी मुख्तलिफ तरीकों के लॉलीपॉप देना शुरू कर दिए हैं एंटी India सेंटीमेंट्स को डिफ्यूज़ करने के हवाले से। दो बड़े लॉलीपॉप इन्होंने ये दिए हैं। एक तो उन्होंने bangladesh को कहा है कि तीस्ता रिवर का जो मसला है वो आपको हल करके देते हैं। रिसेंटली जब हसन महमूद साहब गए हैं India, bangladesh के फॉरेन मिनिस्टर, तो वहाँ पर तीस्ता दरिया के हवाले से भी बातचीत हुई है। लेकिन साथ ही साथ India ने उनको ये भी कहा है कि देखें ये जो तीस्ता का मसला है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से ये आ, India और bangladesh से ज़्यादा वेस्ट बंगाल और bangladesh का मसला है। जब तक वहाँ की सरकार आ, इस मुद्दे पे एग्री नहीं करती तब तक हम कुछ नहीं कर सकते, तो हम कोशिश कर रहे हैं उनको एग्री करवाने के हवाले से। यहाँ से अवामी लीग वाले उम्मीदें लगा के बैठे हुए हैं कि जल्द ये मसला हल होके मिलेगा उनको। हालांकि ये काफ़ी सालों से उम्मीद है, यानी इन्होंने दस साल से लेके ये उम्मीद ही लगा के बैठे हुए हैं कि आज हल होगा तो कल हल होगा। लेकिन इसके साथ India ने जो बड़ा लॉलीपॉप दूसरा दिया हुआ है वो ये दिया हुआ है कि हम नॉन लीथल वेपन्स यूज़ करेंगे border किलिंग्स को ज़ीरो करने के हवाले से। ये India ने प्रॉपर उनको कहा हुआ है, एग्री इस पर India ने एक मरतबा फिर से किया हुआ है। मेरे ख्याल से कोई दस मरतबा एग्री कर चुका है India, इससे पहले दस मरतबा से ज़्यादा कर चुका होगा कि हम border किलिंग्स को ज़ीरो करेंगे, नॉन लीथल वेपन्स इस्तेमाल करेंगे। लेकिन लोगों को शांत करना है ना bangladesh के अंदर, एंटी India सेंटीमेंट्स को डाउन करना है ना, तो उनको थोड़ा सा मतलब एक मस्का मारने की कोशिश की जा रही है एक मरतबा फिर से वही पुरानी चीज़ें सुना के उनको कि देखें अभी ज़ीरो करते हैं इसको, border किलिंग्स को। वीऑन न्यूज़ India का न्यूज़ आउटलेट है, उन्होंने इस पर लिखा है कि India Bangladesh agree to use non lethal weapons to reduce border killings, Hasan Mahmood. हम एग्री हो गए, हम नॉन लीथल वेपन यानी ऐसे हथियार इस्तेमाल करेंगे जिससे लोगों की जान ना जाए। तो border पर ऐसे ही करेंगे, ज़ख्मी हो जाएंगे लोग, बेहोश हो जाएंगे, लेकिन मरेंगे नहीं, इस तरह के हथियार जो है हम यूज़ करेंगे।
कहते हैं Bangladesh and India have agreed to use non lethal weapons to reduce the number of border killing, said Bangladesh Foreign Minister on Monday February 12। अब देखें, ये जो भी वादे वचन किए जा रहे हैं ना, as I said in the beginning, ये पहली मर्तबा नहीं हो रहे। मैं ज़रा आपको 15 जून 2023 का न्यू एज bangladesh दिखाता हूँ। इसमें उन्होंने रिपोर्ट किया BSF agrees afresh to zero border killing. जून 2023 में उन्होंने कहा कि ज़ीरो कर देंगे, लेकिन क्या ज़ीरो हुई? The answer is no. इसके बाद भी कई सारे वाक़यात पेश आए जिसमें बांग्लादेशी जो नेशनल्स हैं वो शहीद हुए india की बीएसएफ के हाथों, बल्कि बीजीबी के लोग भी इसमें बीच में आपने देखा दो चार रोज़ पहले भी ऐसा ही हुआ है, एक बांग्लादेशी बीजीबी का जो नौजवान था उसको शहीद किया गया इंडियन बीएसएफ की फायरिंग में। तो ज़ीरो नहीं हो रही। इन्होंने अभी काफ़ी महीने पहले भी यही चीज़ रिपीट की थी, लेकिन ज़ीरो नहीं हुई किलिंग्स। और उस वक्त उन्होंने ये लॉलीपॉप इसलिए दिया था क्योंकि वहाँ पे एंटी india सेंटीमेंट्स उरूज पे थे और इलेक्शंस होने वाले थे, तो उस वक्त इन्होंने इलेक्शंस की वजह से थोड़ा सा गुस्सा कम करने की कोशिश की थी india ने। इसी रिपोर्ट में अगर आप देखें, न्यू एज bangladesh कहता है the BGB chief at press conference in Dhaka's Pilkhana headquarters also said that the BSF has reiterated the policy of using non-lethal weapons and agreed to hold joint night patrol. तो वो कह रहे हैं बीएसएफ वालों ने हमें बोला है कि हमारी पॉलिसी है कि हम नॉन लीथल वेपन्स यूज करते हैं, लेकिन क्या ये झूठ नहीं है? क्या बीएसएफ ने झूठ नहीं बोला बीजीबी के साथ एक मरतबा फिर से? क्योंकि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी कई सारे वाकयात पेश आए जिसमें लीथल वेपन्स बीएसएफ ने यूज किए और बांग्लादेशी सिटीजन्स एज अ रिजल्ट उसके नतीजे में शहीद हुए। नॉन लीथल वेपन्स india सिर्फ एक बॉर्डर पर यूज़ करता है और वो CHINA वाला बॉर्डर है, और वो वहाँ पर एग्रीमेंट में है CHINA के साथ कि नॉन लीथल वेपन बहुत ज़माने से लेके डेकेड्स हो गए, तो CHINA के अगेंस्ट ये नॉन लीथल वेपन्स यूज़ करते हैं। और bangladesh जैसे फ्रेंडली मुल्क, जिसको ये फ्रेंडली मुल्क कहते हैं, उसके अगेंस्ट ये लीथल वेपन, बल्कि पाकिस्तान वाले बॉर्डर से ज़्यादा लीथल वेपन यूज़ करते हैं यहाँ पे। फिर मैं ज़रा आपको जुलाई 2022 का यही न्यू एज bangladesh दिखाता हूँ। BSF again agree to end border killing again, एक मतलब फिर से, इसका मतलब है 2022 से भी पहले ये bangladesh को कह चुके हैं कि border killing ज़ीरो कर देंगे, यानी कई सालों से लेकर वही चीज़ें रिपीट करते हैं। BSF chief says all people killed on border notorious criminals, सारे के सारे जितने भी होते हैं वो क्रिमिनल होते हैं जिनको हम जो है आ, निशाना बनाते हैं। ये भी भोंडा मजाक है। टीनेजर्स वहाँ पर शहीद होते रहे हैं bangladesh के, आ, छोटे बच्चे बेचारे होते हैं अभी 17-16 साल के, कई मरतबा ऐसा हुआ है। और bangladesh के जो बीजीबी के जवान हैं उन पे हमले होते रहे बीएसएफ की जानिब से।
अब इन्होंने दोबारा वही चीज़ रिपीट की है कि इसको ज़ीरो पे लाएंगे और इसका मकसद यही है कि वो जो एंटी इंडिया सेंटीमेंट्स हैं इनको डाउन करना है। और ये जो india out campaign स्टार्ट हुई है इसको फ्यूल करेंगी ये चीज़ें, border किलिंग्स इसको फ्यूल करेगा और इस तरह से तीस्ता दरिया का मसला इसको फ्यूल करेगा। तो ये जो बड़े बड़े मसाइल हैं इसको इंडिया जो है वो डिस्कशन में सिर्फ लाएगा, इस पर किसी किस्म का कोई आपको पॉजिटिव आउटकम होती हुई नज़र नहीं आएगी। ये एक दूसरे के ऊपर ब्लेम शिफ्ट करते रहेंगे क्योंकि ये ट्रैक रिकॉर्ड हमें नज़र आया है। तीस्ता के मसले पे इंडिया का सेंटर जो है मोदी की गवर्नमेंट और ममता बनर्जी की गवर्नमेंट, कभी वो कलीमुल्ला से सलीमुल्ला वाला हिसाब होता है, कभी वो ममता बनर्जी के ऊपर लगा देते हैं, कभी ममता बनर्जी उनके ऊपर लगा देती हैं कि ये वहाँ का मसला है, हमारा मसला नहीं तीस्ता का। तो ये ऐसे ही चलता रहेगा, ये काफ़ी सालों से ऐसे ही हो रहा है। अभी सिर्फ ये करके दिखा रहे हैं कि देखें india out campaign जो है उसको शांत करें, हम इस पे काम कर रहे हैं, ये जो म्यूचुअल कंसर्न के एरियाज हैं उस पर हम काम कर रहे हैं। अच्छा, ये जो आ, मसाइल हैं उस पर तो चलें, ये मीडिया में बात करके दिखा रहे हैं ना इंडियन ऑफिशियल्स और अवामी लीग के ऑफिशियल्स के, हम इस पर काम कर रहे हैं। लेकिन एक बड़ा मसला है जिसको मैं अभी तक नहीं देख रहा मीडिया के अंदर, वो फराका बैराज का मसला। ये भी बहुत पुराना मसला है। ये मैं आपको याद दिला दूँ कि अभी ये फेबरवरी चल रहा है ना, दो महीने के बाद सोलह मई को फराका लॉन्ग मार्च डे आ रहा है। 16 मई 1976 को मौलाना अब्दुल हामिद भाशानी ने एक बहुत बड़ा मार्च निकाला था जो कि bangladesh से होते हुए यहाँ तक जाना था, फराका बैराज तक। और उसकी डिमांड यही थी मार्च की कि ये फराका बैराज जो है bangladesh का पानी डाइवर्ट करने के लिए बनाया गया है, तो इसको डिमोलिश करें। लेकिन वो डिमोलिश तब से लेके आज तक नहीं हुआ। ये पहले से ही इंडिया के डिज़ाइंस थे, जब bangladesh बना था ना उससे पहले ही ये डिज़ाइंस थे कि इस तरह से पानी हम डाइवर्ट करेंगे अगर कभी मौका मिला तो। उन्होंने जो ही bangladesh बन गया तो उन्होंने फौरी तौर पर इस पर काम स्टार्ट भी कर दिया था फराका डैम बनाने पे। अब तब से लेकर वो 16 मई को वहाँ पे बहुत सारी तंजीमें Farakka march day, Farakka long march day मनाते हैं। तो ये जो इवेंट्स होते हैं ये भी एंटी इंडिया सेंटीमेंट्स को फ्यूल करने में रोल प्ले करते हैं, क्योंकि इसको फिर रिपोर्ट किया जाता है मीडिया के अंदर, लोग पढ़ रहे होते हैं कि उनका पानी यहाँ से इंडिया डाइवर्ट कर रहा है। तो 16 मई को ये वाला जो फराका मार्च डे आ रहा है, तो इसमें आपको एक बार फिर से शदीद किस्म के एंटी इंडिया सेंटीमेंट्स नज़र आएंगे। लिहाजा मीडिया में चार छः स्टेटमेंट से जारी करने से इंडिया का मसला हल नहीं होगा bangladesh के अंदर। They have to do something practically. हमने नॉन लीथल वेपन्स इस्तेमाल करना शुरू किए हैं, हमने तीस्ता के ऊपर बातचीत शुरू कर दी है, हमने फराका के ऊपर बातचीत। It won't help you, you have to resolve these issues. ये नाइनटीन सेवेंटीज़ के इशूज़ हैं, पुराने इशूज़ हैं। सिर्फ बयानात देने से इश्यूज हल नहीं होंगे। लोग इसको नॉन सीरियस लेते हैं bangladesh के अंदर, वहाँ से इंडियन ऑफिशियल जो भी बात कर रहे होते हैं कोई सीरियसली नहीं लेता उसको। जब तक आप प्रैक्टिकली इसको रिजॉल्व नहीं करेंगे तब तक ना आप एंटी इंडिया सेंटीमेंट्स को डिफ्यूज़ कर सकते हैं, ना india out campaign को आप नाकाम बना सकते हैं।